हाती खोड़ा पाल की जे कनहिया लाल की हम पाँच फिल्म के साथ इस द्रिश्रे से तो आप सब वाकिफ होंगे जब फिल्म में पांचो अक्टर एक बुड़े व्यक्ति को उठा कर मस्ती करते हैं ये कोई और नहीं बलकी वॉलिवूट के वर्सेटाइल अक्टर कनहिया लाल चतुरवेदी जी थे कनहिया लाल अपने गवई स्टाइल को लेकर काफी मशूर हुए थे एक तरह से वह कॉमिक आर्टिस्ट भी थे करियर के शुरवाती दोर में इन्हें कई आसफलताव का सामना करना पड़ा इसके बावजूद भी यह आज एक जानामाना नाम बन चुके हैं तो चली जानते हैं इस अभिनेता के बारे में कनहिया लाल जी का जन 10 दिसंबर 1910 को वारानसी के एक हिंदू व्रामण परिवार में हुआ था इनके पिता का नाम भेरवदत चोबे था जो की सनातन धर्म रामलीला मंडली के संचालक हुआ करते थे कनहिया लाल जी और इनके बड़े भाई एक्टिंग के बेहत शोकीन थे यही वज़ा थी कि इनका पढ़ाई में मन नहीं लगता था अक्सर वेह कहा करते थे कि ताबो में क्या रखा है बंदे अरे सबक ले जिन्दगी का जिन्दगी से गर बात की जाए इनके फिल्मी करियर की तो इन्होंने अपने करियर की शुरुवात साल 1949 में आई फिल्म एक ही रास्ता से की दरसल हुआ यू की जो किरदार इन्होंने इस फिल्म में निभाया था वेह किरदार किसी और का था जब वेह अभिनेता नहीं पहुचा तो एक किरदार इनकी जोली में डाल दिया गया इनके अभिने को देखती हुई इन्हें 1940 में महभूब खान दुआरा निदेशित फिल्म औरत से कनहिया लाल जी को काम करने का मौका मिला जिससे इन्हें एक नई पहचान मिली इस फिल्म में इनके अक्टिंग को फिल्म निर्देश को दुआरब सराह गया था इन्होंने अभिनेता बनने के लिए काफि संगर्स किया और कई सारी मुसीवतों का सामना करने के बाद यहे एक अभिनेता बन पाए फिल्म के रिमेक मदर इंडिया में एक बार फिर कनया लाल जी नजर आए इस फिल्म से इन्हें खासा पहचान मिली इन्हें कई सुपर हीट फिल्मों में काम करने का मौका मिला यहे आकरी बार सन 1983 में आई फिल्म पतकड़ी में नजर आए थे इन्होंने दो शादिया की थी अपनी पहली पत्नी का निधनोंने के बाद इन्होंने जाम बंसी से शादी कर ली थी आपको बता दे कि 14 अगस्त 1982 को इन्होंने इस दुनिया को अलविदा कह दिया था इनके निधन के बाद इनकी फिल्म हतकड़ी रिलीज हुई थी जिसे द पीने तक करने या लाल के बारे में जानकर आप अपनी राय हमें कमेंट बोक्स में कमेंट करके जरू बताएं साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले